चलो दोस्तों welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत सही चल रही होगी। तो गाइस आज का जो वीडियो है आपकी स्ट्रेटजी के ऊपर है और मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि मैं जो इंग्लिश है फ्रेंड कहाँ से पढ़ रहा हूँ। आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि भाई इंग्लिश कहाँ से पढ़ें, बहुत ही लेंदी सब्जेक्ट है और कन्फ्यूज़न वाला सब्जेक्ट है। अगर आपने पहले नहीं पढ़ा तो भाई आपको कन्फ्यूज़न हो ही सकती है। और इंग्लिश अगर आप जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं तो फ्रेंड आपके लिए थोड़ा सा हार्ड हो ही जाता है। तो फ्रेंड ये जो सब्जेक्ट हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आठ सब्जेक्ट हैं आपके patwari के लिए। पेपर होने वाला है पंद्रह मार्च को, ठीक है। स्ट्रेटजी आप समझिएगा। अगर आज आज है भाई, आज उनतीस तीस तारीख है दिसंबर की और कल है इकतीस तारीख, तो आपको नोटिफिकेशन फ्रेंड एक तारीख को पता चल गया था कि एक तारीख को वैकेंसी आ गई है। आप एक तारीख से आप अगर आपने टारगेट बनाए भी होगे तो भाई एक महीने में आपका तीन सब्जेक्ट कवर होना ही था। दिसंबर की बात करें, दिसंबर में आपको तीन सब्जेक्ट कवर करना था कोई भी। जैसे कि मैं अपना बता रहा हूँ तो मेरे फ्रेंड अभी अभी मतलब रिवीजन के तौर में मैंने हिंदी हिंदी पढ़ लिया है, साइंस पढ़ लिया है और आपका कंप्यूटर मेरे कवर हो गया। तीन सब्जेक्ट मेरे कवर हो गए हैं, क्योंकि आज दिसंबर का लास्ट, कल कल का दिन और बचा है, कल इनको एक बार रिवाइज़ कर लूँगा मैं। तो ये मेरे तीन सब्जेक्ट कवर हो गए हैं। उसके बाद फ्रेंड अभी मेरा बचा है मैथ्स, रीजनिंग तो मैं डेली कर ही रहा हूँ। तो फ्रेंड ये ऊपर के जो सब्जेक्ट हैं आप इनको इस तरीके से रखिएगा, इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग, इनको आपको डेली पढ़ना पड़ेगा। आप अगर इनको डेली पढ़ोगे, जैसे आज से भी स्टार्ट करूँगा करोगे, इनको आपको डेली पढ़ना पड़ेगा। आप डेली पढ़ोगे तभी इनकी अच्छी प्रैक्टिस हो पाएगी। आप इनको एक साथ नहीं पढ़ सकते, आपको रेगुलर आज से लेके पेपर तक डेली पढ़ना पड़ेगा, तब इनकी अच्छी प्रैक्टिस कर पाएगी। आप इन पांच सब्जेक्ट में अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं। ये पांच सब्जेक्ट है, इनको तो आप डेली डेली बेसिस में पढ़ना है फ्रेंड्स को, आपको इनको स्किप नहीं करना। एक भी दिन भलाई दस क्वेश्चन लगाओ, बीस क्वेश्चन लगाओ, पर डेली लगाओ। इसकी आपकी प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। जब डेली पढ़ता हूँ, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया और आपका इंग्लिश हो गया, इनको मैं डेली पढ़ता हूँ। अभी मैंने फ्रेंड तीन सब्जेक्ट निपटा दिया है, हिंदी हो गया है, साइंस हो गया और कंप्यूटर हो गया है। अब मैनेजमेंट बचा है और आपका जीके बचा है, इसको तो सबसे लास्ट में ही देखना है। अब अब मेरा फोकस जो रहेगा फ्रेंड मैनेजमेंट के ऊपर है और अब मैथ्स के मेरे को एडवांस टॉपिक कवर करना है और रीजनिंग के एडवांस क्वेश्चन कवर करना है। इस तरीके से अब मेरे साथ ये सिलेबस है। तो फ्रेंड अगर आप लोगों के बारे में बता दूं मैं, अगर आपकी तैयारी अभी नहीं हुई अच्छे से, आपके सब्जेक्ट ख़त्म नहीं हुए हैं, आप अभी स्ट्रगल ही कर रहे हैं सब्जेक्ट को लेके, आपको हिंदी हिंदी समझ में नहीं आ रही है, आपको इंग्लिश समझ में नहीं आ रही है, आपको मैनेजमेंट में कन्फ्यूज़न हो रही है, आपको मैथ्स में कन्फ्यूज़न हो रही है और आपको इंग्लिश में कन्फ्यूज़न हो रही है, ये पांच सब्जेक्ट आपको तो कन्फ्यूज़ करेंगे ही करेंगे। आप जीके अच्छे से पढ़ लोगे, आप यहाँ पे कंप्यूटर अच्छे से पढ़ लोगे और जहाँ तक आप रीजनिंग भी अच्छे से कर, कर, कर ही लोगे। ठीक है, पांच सब्जेक्ट आपकी कन्फ्यूज़ हो। तो फ्रेंड आप आप अब इस तरीके से स्ट्रेटजी बनाइए जैसे कि आप एक मतलब टारगेट स्टडी कीजिए कीजिए जैसे कि आपको सिलेबस अब तो ख़त्म करना, सिलेबस लगभग इसके फ्रेंड होता है बहुत लंबा सिलेबस, अगर आप डिटेल से पढ़ोगे तो आपको छः महीने आठ महीने लग जाते हैं। रही बात फ्रेंड पेपर की, तो पेपर आपके दो महीने बाद हैं, जनवरी फरवरी ही बचा है, पंद्रह मार्च से पेपर है, तो आप पंद्रह फरवरी फरवरी तक ही पेपर मतलब सिलेबस ख़त्म करने की कोशिश कीजिएगा। और अब बात वो नहीं रहेगी आपको डिटेल में सिलेबस ख़त्म करना है, आपको डिटेल में सिलेबस ख़त्म नहीं करना फ्रेंड, आप पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ोगे एग्जाम ओरिएंटेड तो भी आप सिलेक्ट हो सकते हो अगर आप इस तरीके से पढ़ाई करोगे। तो जैसे कि फ्रेंड आप आज से स्टार्ट की, जैसे कल एक तारीख है जनवरी, आपका जो अब आने वाला प्लान होगा इस तरीके से होगा। मैं अपना प्लान बता रहा हूँ फ्रेंड, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो आप अपना भी बना सकते हैं जस्ट आइडिया लेके। अब फ्रेंड मैं कल से क्या करने वाला हूँ, जैसे कल एक तारीख है, मंडे से लेके फ्राइडे तक मेरे को सिर्फ ये पाँच दिन मैं सिर्फ रीड करूँगा, सिर्फ रीड करूँगा मैं इसमें। सैटरडे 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 के दिन मैं सैटरडे के दिन फ्रेंड पूरा रिवाइज़ करूँगा, रिवाइज़, और संडे मेरे को टेस्ट लगाना है बस। ये स्ट्रेटजी से रखिएगा फ्रेंड, आप भी एक बार करके देखिएगा, एक हफ्ते करके देखिएगा, आपका रिजल्ट ऑटोमेटिक देखेगा और लगेगा कि कुछ पढ़ाई हुई है। नहीं तो आप डेली पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो और आपको समझ में ही नहीं आ रहा आपका सिलेबस ख़त्म भी हो रहा है कि नहीं हो रहा। आप इस तरीके से पढ़ सकते हो। और सब्जेक्ट फ्रेंड सबसे पहले तो आपका यही होना चाहिए, पंद्रह दिन में आपको कम से कम तीन से चार सब्जेक्ट ख़त्म करना ही पड़ेगा। आप फ्रेंड अठारह घंटे पढ़ो, बारह घंटे पढ़ो, सोलह घंटे पढ़ो, ये मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि आपको पढ़ना पड़ेगा और पढ़ना पड़ेगा फ्रेंड, क्योंकि सिलेबस कंपलसरी ख़त्म करना। आप एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ो, इंपॉर्टेंट टॉपिक पहले पढ़ो और थ्योरिकल ना पढ़ के डीप में ना जाके आप ऊपर ऊपर का एक बेसिक नॉलेज लेते हुए भी चल सकते हो। आपको फ्रेंड कुछ नहीं तो फरवरी के पहले ही आपको सिलेबस ख़त्म करना पड़ेगा। अगर आप सिलेबस ख़त्म करते हो तो आपके टेस्ट में नंबर आएंगे, क्योंकि आपको क्वेश्चन भी लगाना पड़ेगा। सिलेबस ख़त्म करने से अगर एग्जाम सिलेक्शन होता फ्रेंड तो आज हर कोई सिलेक्ट होकर बैठा रहता। तो गलतियाँ यही होती हैं, सिलेबस ख़त्म हो जाते हैं, क्वेश्चन नहीं लगाते और फिर मेरिट से बाहर हो जाते हैं। सबके साथ, बहुत सारे लोगों के साथ हुआ है। तो सिलेबस सबसे पहले आपको सिलेबस ख़त्म करना पड़ेगा, फिर आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, फिर आप फिर आप सोचोगे कि फ्रेंड मेरिट में आ जाए, ठीक है। तो सिलेबस आपका हो जाएगा फरवरी में, फिर आपको बहुत सारे क्वेश्चन लगाना पड़ेगा। क्वेश्चन फ्रेंड क्वेश्चन बहुत ज़रूरी है, क्वेश्चन से ही आपका पूरा बेस क्लियर होता है, आपका एडवांस क्लियर होता है। आप थ्योरी पढ़ के डायरेक्ट सिलेक्ट नहीं हो सकते, आपको प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। प्रैक्टिस अगर आप करोगे तो ये आपके क्वेश्चन क्लियर होंगे, और क्वेश्चन क्लियर होंगे तो फ्रेंड आपके नंबर भी अच्छे आएंगे। आप फ्रेंड थ्योरी पढ़ लेते हो फिर क्वेश्चन लगाते हो, फिर आपसे क्वेश्चन नहीं बनते, क्योंकि थ्योरी से क्वेश्चन नहीं बनते। क्वेश्चन बनते हैं फ्रेंड जो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन आते हैं उसकी पूरी लैंग्वेज घुमा देते हैं, वो पूछने का उनका तरीका पूरा बदल जाता है। आप पढ़ोगे मेमोरी, और मेमोरी में भी कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं जो अपन को लगते नहीं कि मेमोरी के सिलेबस के अंदर है, पूरा बदल देते हैं। तो फ्रेंड वो कहाँ से आते हैं? वो आते हैं आपके क्वेश्चन प्रैक्टिस से। तो जितने क्वेश्चन लगाओगे आपका बेस उतने क्लियर होते जाएगा और अच्छे नंबर आप गेन कर पाओगे। तो फ्रेंड एक छोटी सी वीडियो है, तो मेरी तो फ्रेंड यही सजेशन है कि आप एक बार देखिए इसको। मैं ये नहीं कहता कि आप इसी के हिसाब से पढ़िए, आपकी अच्छी मेरे से अच्छी होगी स्ट्रेटजी। कुल मिला के मैटर ये है कि सिलेक्शन लेना है, मतलब सिलेक्शन लेना है बस। और आपको इन इन स्ट्रेटजी से अगर थोड़ा बहुत भी कोई पॉजिटिव आइडिया मिलता हो फ्रेंड तो बस अप्लाई कीजिएगा, नहीं तो जैसी आपकी मर्जी। तो फ्रेंड बस सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। धन्यवाद।